जैश्री राम दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल बी पॉजिटिव पर आज हम आपके लिए लाएं है एक साधारन सी लड़की की प्रेड़ना भरी कहानी पूरी विडियो लास तक जरूर देखिएगा नहीं तो आप बहुत कुछ मिस कर देंगे इस कहानी का टाइटल है उद्देश पूर्ण जीवन तो चलिए शुरू करते हैं एक बार की बात है सरिता नाम की एक युवती थी सरिता को हमेशा से ऐसा लगता था कि उसके जीवन में कुछ कमी है भली ही उसका एक सफल करियर और एक प्यार करने वाला परिवार था लेकिन वह पूरी तरह से समझ नहीं पा रही थी कि यह क्या है आखिर वह कर क्या रही है अपने जीवन के साथ लेकिन वह जानती थी कि वह अपनी पूरी क्षमता तक नहीं जा पा रही थी एक दिन सरिता को जीवन में अपने उद्देश को कोजने के बारे में एक किताब मिली जिसका नाम उद्देश पून जीवन था उसने इसे पढ़ने का फैसला किया और पाया कि उसे दूसरों की मदद करने का एक जुनून था लेकिन उसने इसे अपने जीवन में उतारने के बारे में कभी विचार नहीं किया सरिता ने विश्वास की छलान लगाने का फैसला किया और एक गैर लावकारी संगठन यानी कैन जीओ शुरू करने के लिए अपनी नौकरी छोड़ दी जो लोगों की जरूरत में मदद करेगी शुरूआत में उन्हें कई चुनौतियों और अस्फलताओं का सामना करना पड़ा लेकिन उन्होंने कभी हार नहीं मानी उसने अपने दिल और आत्मा को अपने काम में जोक दिया और धीरे धीरे समान विचारधारा वाले व्यक्तियों की एक टीम बनाई ज़ इन्होंने उसके जुनून को साज़ा किया जैसे जैसे उसका संगठन बढ़ता गया सरिता को एसास हुआ कि उसको अपने जीवन में एक सच्चा उद्देश मिल गया है वह खुद को बहुत खुश महसूस करती थी यह जानकर कि वह दुनिया पर सकारात्मक प्रभाव डाल रही है उसका काम हमेशा आसान नहीं था लेकिन वह जानती थी कि वह इसके लायक है वर्षोबाद सरिता ने अपनी यात्रा पर पीछे मुड़ कर देखा और महसूस किया कि उसने जो सबसे महत्वपून सबक सीखा है वह यह है कि अपने उद्देश को पूरा करना एक पून जीवन की कुणजी है जब आप वह करते हैं जो आपको पसंद है और जिसके लिए आपके अंदर एक जुनून है तो आपको किसी भी बाधा को दूर करने के लिए प्रेड़ना और उर्जा मिलती है आज सरिता का संगठन बहुत बड़ा हो गया है और अनेकों लोगों के जीवन पर सरिता के दौरा किये गए बदलाव पर उन्हें गर्व है वह जानती है कि वह अपने उद्देशे को जी रही है और वह दूसरों को भी ऐसा करने के लिए प्रोचाहित करती है इस कहानी से हमें यह हसीक मिलती है कि हमें हमेशा वही काम करना चाहिए जिसमें हमारी रुची विशेश हो और मिहनत करते रहना चाहिए एक ना एक दिन सफलता जरूर मिलती है अगर आपको हमारी ये विडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक शेर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले जलद मिलते हैं अगले विडियो में कैसी ही प्रेड़ना भरी कहानी के साथ धन्यवाद